हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का सिनॉप्सिस आईएएस में। मैं डॉक्टर मोहम्मद ज़िया और ये हमारे मध्यकालीन भारत के इतिहास का नौवां लेक्चर। अब तक हम बात कर रहे थे दिल्ली सल्तनत की और दिल्ली सल्तनत के विभिन्न राजवंशों को हमने देखा कि कैसे 1206 से 1526 तक पाँच वंशों ने, पाँच राजवंशों ने जो है वो दिल्ली की गद्दी संभाली और क्या-क्या उनके मुख्य योगदान रहे। लेकिन अब उसी समय दक्षिण भारत में भी कुछ हो रहा था। दक्षिण भारत में दो बड़े साम्राज्य जो हैं जिन्होंने अपने आप को दिल्ली से अलग किया और अपने आप को स्थापित किया। काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान है इनका दक्कन के इतिहास में। तो आज हम उन्हीं दो साम्राज्यों की बात करेंगे। आज हम बात करेंगे विजयनगर और बहमनी साम्राज्यों की। तो ये जो सबसे पहले हम इसका एक थोड़ा सा परिचय देखें कि मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल के दौरान दक्कन पर सल्तनत का जो है वो नियंत्रण कमज़ोर हो जाने पर ये दो राज्य उत्पन्न होते हैं। हम जब मोहम्मद बिन तुगलक को पढ़ रहे थे तब हमने ये भी देखा था कि किस तरीके से उसकी जो नीतियाँ थीं जिनका सही तरीके से क्रियान्वयन नहीं हो पाया था, उसके कारण जो है वो ये स्थिति उत्पन्न होती है। दोनों राज्यों की स्थापना उन उन अधिकारियों द्वारा की गई जिन्होंने सल्तनत के खिलाफ विद्रोह किया था। पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी की शुरुआत में उत्तर में सल्तनत ने क्षेत्रीय राज्य अर्थात गुजरात, मालवा, जौनपुर, दिल्ली, बंगाल की एक श्रृंखला के लिए मार्ग प्रशस्त किया। क्यों? क्योंकि हम देखेंगे कि बाद में यही राज्य अपने आप को जो है वो स्वतंत्र घोषित करेंगे और तत्पश्चात ये दोबारा जब मुग़ल सल्तनत जो है वो कायम होगी तो वो फिर से इनको, उनको कोशिश करेगी कि इनको जो है इन पर विजय प्राप्त की जाए। लेकिन एक दौर में बिल्कुल ये दिल्ली सल्तनत का हिस्सा थे और उसके बाद जब दिल्ली सल्तनत कमज़ोर हुई तो जब विजयनगर और बहमनी की जो साम्राज्य हैं, जब ये इन्होंने अपने आप को अलग किया तो इस इस चीज़ ने जो दूसरे राज्य थे उनके लिए भी एक मार्ग प्रशस्त किया कि किस प्रकार जो है ये अपने आप को पृथक कर सकते हैं। मोहम्मद बिन तुगलक के कुछ समय बाद ही जिन्हें, जिनके दक्षिण में विस्तार के प्रयास अधिक गहन थे, उसने दक्कन को अपनी राजधानी बनाया और लगभग डेढ़ सदी बाद <clears throat> Bahmani साम्राज्य ने सल्तनत की तरह दक्कन में और अधिक स्थानीय शक्तियों का मार्ग प्रशस्त प्रशस्त किया और इन राज्यों में बीजापुर, अहमदनगर, बिरार, बीदर, गोलकोंडा को पंद्रहवीं शताब्दी के अंत तक मुगल युग में आ, मुस्लिम राजवंशों के रूप में जारी रखा। तो ये नए छोटे बड़े राज्य निकल के आए और ज़फ़र खान, जिसे बहमन शाह के रूप में भी जाना जाता है, उसने 1345 में एक महान राजवंश का संस्थापक बना, जिसने लगभग दो शताब्दियों तक दक्कन पर शासन किया। उसने दौलताबाद की जगह गुलबर्गा को अपनी राजधानी बनाया। तो ये एक महत्वपूर्ण साम्राज्य जो है वो इस शासन, इस इस समय में <clears throat> Deccan में उभर के आया और इसका काफ़ी प्रभाव आज तक दक्कन के, आप कह सकते हैं, उनके <clears throat> सामाजिक जीवन पे है। लेकिन पहले हम बात करेंगे <clears throat> Vijayanagar साम्राज्य की। हरिहर और बुक्का ने 1336 में तुंगभद्रा नदी के दक्षिणी तट पर विजयनगर शहर की स्थापना की और उन्होंने हम्पी को अपनी राजधानी बनाया। वो होयसाला जो राजा थे वीर बल्लाल तीन, वीर बल्लाल तृतीय, उनके अधीन काम करते थे और विजयनगर साम्राज्य पर जो है वो चार महत्वपूर्ण राजवंशों ने के शा, का शासन था, जो कि संगमा, सुलु, तुलु और अरविदु या अरविदा जिसे हम कहते हैं। तो ये चार ऐसे साम्राज्य थे जो कि चार ऐसे राजवंश थे जिन्होंने विजयनगर साम्राज्य पे अपना राज किया। यदि आप मानचित्र में देखें तो ये विजयनगर साम्राज्य था और हम्पी कर्नाटका जो है वो वहाँ पे इनकी राजधानी थी, लेकिन उड़ीसा, तेलंगाना, आंध्रा, केरल, कर्नाटक आज के समय की यदि हम बात करें, इवन ये दक्षिण छत्तीसगढ़ को भी आप इसमें देख सकते हैं। बिहार या झारखंड का जो दक्षिणी हिस्सा है उसको भी आप इसमें करीब करीब वहाँ तक इनका जो है साम्राज्य था। अगर हम इनके प्रमुख शासकों की बात करें तो हरिहर प्रथम तेरह सौ छत्तीस में जो ये संगमा राजवंश का शासक था और इसने मैसूर और मदुरई को कब्जा किया। उसके बाद तेरह सौ छप्पन में बुक्का प्रथम जो है उसका उत्तराधिकारी बनता है। लेकिन जो इस पूरे विजयनगर साम्राज्य का सबसे महत्वपूर्ण शासक, सबसे प्रमुख शासक जो था वो कृष्णदेव राय थे, जो कि इसके सबसे प्रसिद्ध राजा थे। इनकी प्रसिद्धि आप इस प्रकार समझ सकते हैं कि जो पुर्तगाली यात्री था डोमिंगो पेस, उसके अनुसार कृष्णदेव राय सबसे अधिक न्यायप्रिय और कुशल राजा थे, जैसा कि एक राजा को होना चाहिए। तो उस समय ये आपको पुर्तगाली यात्री यदि कभी परीक्षा में आ जाए कि डोमिंगो पेस ने किसके शासनकाल में अपना, किसके शासनकाल में भारत आया, तो ये कृष्णदेव राय के समय में आए। इनकी जो विजय थी, इनकी जो तो जो इन्होंने अपने साम्राज्य का साम्राज्य को अपने बढ़ाया, साम्राज्य को विस्तृत किया। उसमें 1510 में इन्होंने शिव समुद्रम 1512 में रायचूर पर विजय प्राप्त की 1523 में उड़ीसा और वारंगल पर कब्जा किया। उनके साम्राज्य उत्तर में कृष्णा नदी से लेकर दक्षिण में कावेरी नदी तक और पश्चिम में अरब सागर से लेकर पूर्व में बंगाल की खाड़ी तक फैला हुआ था। जो कृष्णदेव राय थे, उनके जो दरबार थे, उसमें आठ विद्वान थे जिन्हें अष्टदिग्गज कहा गया। और अष्टदिग्गज में ये आठ विद्वानों का एक समूह था, जो कि उनके उन मतलब विभिन्न, अव्वल तो वो विभिन्न क्षेत्रों के अपने आप में <clears throat> महान विद्वान थे। और वो एक तरीके से कृष्णदेव राय के मुख्य सलाहकार के रूप में भी कार्यरत थे। तो इन आठ विद्वानों का जो समूह था, मुख्यतः उसमें जो थे वो साहित्यकार थे और थे जैसे अल्लासनी पेदन्ना थे, जो कि मनुचरित्रम के लेखक थे और अदर उन्हें आंध्र कविता का पितामह भी कहा जाता है। नंदी तिमन्ना जिन्हें परिजात पहरणम के लेखक हैं। उसके अलावा मुदियागिरी मलन्ना, धुरजाति, <clears throat> अयल राजू रामभद्र कवि, पिंगली सुराना, रामराजा भूषण, लेकिन जिन्होंने सबसे अधिक, जिस अष्टदिग्गज में इन, इनमें जिसने सबसे अधिक प्रसिद्धि प्राप्त की वो थे तेनाली राम या तेनाली राम कृष्ण। सो ये अष्टदिग्गज जो है ये आपको ध्यान रखना है। यदि हम कृष्णदेव राय का भू राजस्व प्रशासन देखें तो किसी भी समय में मैंने हमेशा कहा है कि भू राजस्व जो है वो आय का एक मुख्य स्रोत था। भूमि का सावधानी पूर्वक सर्वेक्षण किया जाता था और मिट्टी की उर्वरता के आधार पर करों को संग्रहित किया जाता था। कृषि और बाँध और नहरों के निर्माण को हमेशा से जो है वो महत्व दिया गया, क्योंकि उनका ये मानना था कि जितनी ज़्यादा जो है वो उपज होगी, जितनी अच्छी उर्वरता होगी, उतना ज़्यादा वो भू राजस्व जो है वो उनके उसमें आएगा। तो इस, इसी को ध्यान रखते हुए उन्होंने कृषि के विकास पे अच्छा एक उसके लिए उसको महत्व दिया। आर्थिक नीति यदि देखें तो उनकी अनियमित नीतियों द्वारा नियंत्रित थी। एक नियमित नीति जो उन्होंने बनाई थी उस हिसाब से वो नियंत्रित थी। कपड़ा, खनन, धातु विज्ञान, इत्र और कई अन्य ऐसे उद्योग उस दौर में मौजूद थे। सबसे महत्वपूर्ण बात ये थी कि हिंद महासागर, एबिसीनिया, अरब, बर्मा, चीन, फारस, पुर्तगाल, दक्षिण अफ्रीका और मलय द्वीप समूह के साथ उनके व्यापारिक संबंध थे। क्योंकि तो यहाँ पे जो विजयनगर साम्राज्य की जो आपको मुख्य बातें याद रखनी है, प्रमुख बातें याद रखनी है, वो यही है कि इनकी इसकी स्थापना किसने की और उसके अलावा जो मुख्य राजा, जो प्रमुख प्रमुख सम्राट थे इसके कृष्णदेव राय, उनके जो हमने अभी देखा कि अष्टदिग्गज थे, उनका प्रशासन कैसा था, उन्होंने जो है किस किस समय में किस पे विजय प्राप्त की, ये सारी चीज़ें जो हैं हमको ध्यान रखनी है। आगे बढ़ते हैं बहमनी राज्य की तरफ, बहमनी साम्राज्य की तरफ। तेरह से 1526 ईस्वी तक ये बहमनी साम्राज्य जो है ये स्थापित था, इसका शासन रहा। और दक्षिण भारत में, दक्खन में एक फारसीकृत मुस्लिम राज्य और प्रमुख मध्यकालीन भारतीय राज्यों में से एक था। इसकी स्थापना जो है वो हसन गंगू बहमनी ने की थी। वो एक तुर्की अधिकारी था देवगिरी का, जिसका बाद में नाम दौलताबाद हुआ। तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में उन्होंने स्वतंत्र बहमनी साम्राज्य की स्थापना की। अरब सागर से लेके बंगाल की खाड़ी तक फैला उनका राज्य। उन्होंने गुलबर्गा को अपनी राजधानी बनाया, दौलताबाद को नहीं बनाया, ध्यान रखने वाली बात है। और कृष्णा नदी तक पूरे दक्कन पर उनका जो है वो उनके राज्य में शामिल था। इसके अगर हम प्रमुख शासकों की बात करें तो मोहम्मद शाह प्रथम तेरह सौ अट्ठावन से तेरह सौ सतहत्तर, वह बहमनी साम्राज्य का द्वितीय शासक था और एक सक्षम जनरल और प्रशासक था। उसने वारंगल के कपाया नायक और विजयनगर शासक बुक्का एक को हराया था। तो जो बुक्का एक हमने देखा था वो ये उसके समकालीन था और उसका, उसको इसने पराजित किया था। मोहम्मद शाह द्वितीय तेरह सौ अठहत्तर से तेरह सौ संतानवे ईस्वी तक शासन किया, राजगद्दी पर बैठा और ये उतना ज़्यादा आक्रामक नहीं था, इसे शांतिप्रिय शांतिप्रिय माना गया। और उसने अपने पड़ोसियों के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध विकसित किए और इसके समय में दक्कन में काफ़ी मस्जिद, मदरसे और अस्पतालों का निर्माण किया गया। उसके बाद अहमद शाह आते हैं। ये 1422 से 1435 तक थे और इनसे पहले जो थे वो फिरोज शाह बहमनी थे। फिरोज शाह बहमनी इनके बीच में थे, मतलब मोहम्मद शाह और अहमद शाह के बीच। कहा जाता है कि वो एक निर्दयी और हृदयहीन प्रशासक था। उसने वारंगल राज्य पर विजय प्राप्त की और लेकिन जो एक महत्वपूर्ण घटना जो घटित हुई उसके एक समय में, जो महत्वपूर्ण एक एक, एक निर्णय लिया गया कि उसने अपनी राजधानी को गुलबर्गा से बिदर स्थानांतरित स्थानांतरित कर दिया।
तेरह सौ पैंतीस ईस्वी में उसका निधन हुआ। मोहम्मद शाह तृतीय उसके बाद आता है और जो प्रमुख शासक था वो नौ वर्ष की उम्र में सुल्तान बना। किंतु उसका जो आ, कहना चाहिए राजप्रतिनिधि कह लीजिए, जो शासक उस समय जो था वो आ, वो मोहम्मद गवन था। और गवन के नेतृत्व में बहमनी साम्राज्य जो है बहुत शक्तिशाली हुआ। उसने कोंकण, उड़ीसा, संगमेश्वर और विजयनगर के शासकों को हराया। चौदह सौ बयासी में मोहम्मद शाह तृतीय की मृत्यु होती है और उसके बाद तो ये मोहम्मद गवन जो है ये एक महत्वपूर्ण कहना चाहिए सैन्य शासक, सैन्य कमांडर जिसके समय में बहमनी साम्राज्य का विस्तार होता है। और उसके बाद जब देखिए हमेशा ये देखा गया है कि जब भी एक बहुत ही मजबूत कह लीजिए एक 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 स्ट्रांग जिसको हम कहते हैं एक शासक आता है, उसके बाद अक्सर जो उसके बाद वाले उत्तराधिकारी होते हैं वो उतने ज़्यादा ताकतवर नहीं होते हैं, उनके अंदर कई कमजोरियां होती हैं, क्योंकि जिस हिसाब से आ, आ, जो एक मजबूत शासन था, जो एक आ, अच्छा प्रशासन जब होता है और उसके बाद कोई यदि शासक जो है वो उसके उसके बराबरी का भी अगर यदि कार्य नहीं कर पाता तो उसको माना जाता है कि वो कमज़ोर होता है। और इसका फ़ायदा हमेशा जो है वो कहना चाहिए जो दरबारी होते हैं, जो दूसरे अधिकारी होते हैं वो उठाते हैं। और यही हुआ बहमनी साम्राज्य के साथ कि चौदह सौ बयासी में जब मोहम्मद शाह तृतीय की मृत्यु होती है तो उसके उत्तराधिकारी कमज़ोर थे और जिसके कारण बहमनी जो साम्राज्य था वो पांच राज्यों में बिखर गया। ये पांच राज्य थे बीजापुर, अहमदनगर, बिरार, गोलकुंडा और बिदर। ये एक आपको ध्यान रखना है कि जब बहमनी किंगडम का विभाजन हुआ तो ये पांच राज्यों में जैसा हमने देखा कि अहमदनगर, बीजापुर, बेरार, बिदर, गोलकुंडा में जो है ये बढ़ गया। अहमदनगर में निज़ाम शाही जो राजवंश था उसका राज था, बीजापुर में आदिल शाही, बेरार में इमाद शाही, बिदर में बरीद शाही और गोलकुंडा में कुतुब शाही। तो ये पांच अलग अलग वंश जिन्होंने बहमनी के पांच अलग अलग जो ये थे जिसमें वो विभाजित हुआ राज्य, उस पर शासित किया। तो ये अक्सर जो मैच वाले सवाल होते हैं।
उसमें आ जाता है। तो इसको ज़रा सा ध्यान से नोट करिएगा। आगे बढ़ते हैं कि अगर इन दोनों विजयनगर और बहमनी राज्यों की वास्तुकला पे यदि हम ध्यान दें तो बहमनियों की राजधानी गुलबर्गा और बिदर में कई बेहतरीन जो इमारतें हैं उनका निर्माण किया गया। इसमें से कुछ वास्तुकला की पुरानी शैली, कुछ वास्तुकला जो थी वो पुरानी शैली पर थी, जैसे गुलबर्गा की जामा मस्जिद, बिदर में मदरसा फारसी शैली पर बनाए गए थे। और इन इमारतों में सबसे अच्छी तरह जो बना था वो गोल गुंबद जो बीजापुर में है उससे, और कहा जाता था कि ये बीजापुर के राजा की कब्र थी और इस गुंबद को दुनिया के सबसे बड़े गुंबदों में से एक कहा जाता है। तो ये इस दौर की वास्तुकला थी। उनके किलों के अंदर दक्कन के राजाओं ने शानदार इमारतें बनवाई। दौलताबाद और गोलकुंडा के किले इसके उदाहरण हैं। जो विजयनगर शहर बसा था वो खंडहर में बदल चुका है। इसके शासकों द्वारा हम्पी को एक प्रसिद्ध स्थल के रूप में दर्शाया गया, उसे बनाया गया। और इनके बारे में जो विजयनगर शहर था या जो हम्पी था उसके बारे में जो हमें जानकारी मिलती है वो मार्को पोलो और अब्दुल रज़ाक जैसे जो विदेशी यात्री थे उनके ग्रंथों से, उनके यात्राओं का जो उन्होंने वर्णन किया उससे मिलती है। मंदिर की यदि हम वास्तुकला की बात करें तो एक नए तत्वों को पेश किया गया। मोर मुख्य तीर्थ के अलावा उत्तर पश्चिम में अम्मा श्राइन नामक एक छोटा मंदिर बनाया गया, जहां भगवान या मुख्य देवता जिसे हम गर्भगृह कहते हैं बेसिकली उसका निर्माण होता है और वो यहाँ पे मुख्य देवता जो है वो निवास करते थे। तो ये था मुख्य बातें विजयनगर और बहमनी साम्राज्य के बारे में। कुछ दक्षिण के नाम थे, यदि उनको बोलने में कुछ त्रुटि हुई हो तो जो हमारे दक्षिण के छात्र हैं, I you know extend my apologies to that. लेकिन दक्षिण में भी कई बार होता है कि क्योंकि दक्षिण के जो नाम हैं वो बहुत ज़्यादा जो पुरानी ज़बान है उनसे लिए गए हैं। तो इसके साथ ये विजयनगर और बहमनी साम्राज्य का जो पार्ट है ये ख़त्म होता है। हम मिलेंगे अगले हिस्से में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Stay safe, stay healthy. Thank you so much.